पे हम क्या पढ़ेंगे, Distance ट्रेवल्ड एंड Displacement के बारे में। Distance ट्रेवल यहाँ पे जो होता है वो हमारा कौन सी क्वांटिटी होती है, वो हमारी होती है स्केलर क्वांटिटी। और Displacement जो होती है वो हमारी क्या होती है, वो हमारी होती है वेक्टर क्वांटिटी। Displacement में जो होता है डायरेक्शन भी शो करता है, बट Distance में डायरेक्शन शो नहीं करता, यहाँ पे सिर्फ मैग्नीट्यूड शो करता है। और वेक्टर क्वांटिटी में मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन दोनों शो करते हैं। इसको हम समझते हैं एग्जाम्पल से। मान लो कोई पर्सन ए पर है, वो अपने दोस्त से मिलने गया बी पर, ठीक है, फिर वहाँ पे कोई दुकान गया, फिर वो दोबारा अपने घर गया। तो यहाँ पे इसने टोटल Distance कितनी कवर करी, फाइव किलोमीटर, थ्री प्लस फोर, तो यहाँ पे कितना हो गया, ट्वेल्व किलोमीटर हो गया। तो उसने टोटल Distance कितनी कवर करी, ट्वेल्व किलोमीटर। तो ये हमारी किस में आ गई, ये हमारी आ गई स्केलर क्वांटिटी में। बट अगर मैं यहीं Displacement की बात करूँ तो अगर यहाँ पे एक पर्सन है वो ए टू बी गया, फिर बी से वो सी गया, अपने शॉप पे कहीं पर भी गया, तो यहाँ से ए टू सी क्या कर रहा है, यहाँ पे डायरेक्शन शो कर रहा है। यहाँ पे सिर्फ ये वाली डायरेक्शन शो करेगा, ये वाली नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ पे ए से भी दूसरी डायरेक्शन और बी टू सी यहाँ पे डायरेक्शन उसकी चेंज हो गई, तो वो किसमें आएगा, वो स्केलर क्वांटिटी में आएगा, क्योंकि यहाँ पे डायरेक्शन चेंज हो गई। बट अगर हम वेक्टर में देखेंगे तो यहाँ पे सिर्फ डायरेक्शन शो करेगा ए टू सी की, टूवर्ड्स ईस्ट कह सकते हैं या टूवर्ड्स वेस्ट कह सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सिर्फ डायरेक्शन शो करेगा। तो वेक्टर क्वांटिटी में क्या होता है, डायरेक्शन भी शो करता है और Distance भी शो करता है। तो यहाँ पे Distance कितनी होगी, सिर्फ फोर किलोमीटर होगी। और स्केलर क्वांटिटी में जो Distance हमने ली थी वो टोटल ए टू ए ली थी, वो हमारी कितनी थी, ट्वेल्व किलोमीटर। और यहाँ से हमने जो वेक्टर क्वांटिटी Distance ली है वो क्या है, ए टू सी होगी। शॉर्टकट में लेते हैं क्योंकि यहाँ पे डायरेक्शन शो करता है। यहाँ पे सेकंड में देखते हैं, जैसे कि यहाँ पे ए पे था, ए से बी पे गया, बी से सी पे गया और सी से फिर ए पे गया, तो टोटल यहाँ पे Distance जो कवर करी थी ट्वेल्व किलोमीटर करी थी। बट यहाँ पे Displacement होता है, कभी कभी जीरो भी हो सकता है। Displacement क्या होता है हमारा, जीरो भी हो सकता है। कैसे हो सकता है, मान लो ए पर्सन है, वो क्या करा, वहाँ पे गया, बी पे गया, फिर बी से क्या करा, सी पे गया और सी से फिर दोबारा अपने घर आ गया ए पे। तो यहाँ पे जो उसने कोई यहाँ पे कोई डायरेक्शन शो नहीं करी, क्योंकि वो अपने इनिशियल पॉइंट पे ही आ गया, तो यहाँ पे कोई डायरेक्शन शो नहीं हुई। तो वेक्टर जो इसकी होगी, जो हमारी Displacement होगी, वो क्या होगी हमारी, जीरो हो जाएगी यहाँ पे, ठीक है। बट जो हमारी Distance होगी वो कितनी होगी हमारी यहाँ पे, ट्वेल्व किलोमीटर। मान लो जैसे कि यहाँ पे एक सर्कुलर पाथ है, मान लो यहाँ पे एक रनर है, दौड़ लगाता है, यहाँ से दौड़ लगा लगा के फिर वो अपने जहाँ पे इसने दौड़ लगा स्टार्ट करी थी वहीं पर आ जाता है। तो इसका मतलब वहाँ पे क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ जो उसका Displacement है वो क्या होगा, इसका जीरो होगा। बट अगर Distance की बात करें तो यहाँ पे हम फॉर्मूला लगाएंगे एरिया ऑफ सरकमफ्रेंस का, ठीक है, सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल का फॉर्मूला लगाएंगे टू पाई आर, ठीक है, जिसमें हम रेडियस डाल के इसके हम Distance निकाल सकते हैं। सेम जैसे कि यहाँ पे एक टाउन ए है और टाउन बी है, तो यहाँ पे एक कार निकली टाउन ए से घूम फिर के निकली और टाउन बी तक पहुँच गई। तो ये जितना यहाँ से Distance इसने कवर किया वो कितना था, ट्वेंटी फाइव किलोमीटर। तो ये Distance ट्रेवल में आ गया, स्केलर क्वांटिटी में आ गया। बट इसकी डायरेक्शन क्या है यहाँ पे फिक्स नहीं है। बट ये बी टाउन पे आया और यहाँ से ए टू बी इसकी डायरेक्शन फिक्स हो गई टेन किलोमीटर। तो यहाँ पे क्या हो गया, ये हमारी वेक्टर क्वांटिटी में आ गया, क्योंकि यहाँ पे डायरेक्शन भी शो कर रहा है। ठीक है, यहाँ पे क्या कर रहा है, हमारी डायरेक्शन भी शो कर रहा है, तो हमारे किसमें आ गया, वेक्टर क्वांटिटी में। इसको हम क्या बोल सकते हैं, Displacement बोल सकते हैं, टेन किलोमीटर टुवर्ड्स ईस्ट या टुवर्ड्स वेस्ट। ठीक है, हम इसको क्या बोलेंगे, टेन किलोमीटर टुवर्ड्स ईस्ट। तो यहाँ पे यही होता है, Distance क्या होती है हमारी स्केलर होती है, जहाँ पे टोटल Distance हमें दिखानी पड़ती है। Displacement में क्या होता है, डायरेक्शन के साथ साथ जो शॉर्टकट जो Distance होती है, जो किसी डायरेक्शन को फिक्स शो करती है वहाँ पर, वो हमें दिखानी होती है। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ।